Hello friends, आज हम शेयर कर रहे हैं आपके साथ vada pav की रेसिपी। इसमें बड़ा बनाएंगे बहुत ही यूनिक तरीके से, बहुत ही यूनिक इंग्रेडिएंट्स के साथ, जिससे कि वड़े का स्वाद बहुत बढ़िया आएगा। और इसमें एक बहुत ही बढ़िया चीज़ यूज़ करेंगे, gunpowder, जिसके बारे में भी हम वीडियो में आगे बताएंगे। इससे vada pav का जो टेस्ट है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, इन्हेंस हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को डेफिनेटली लाइक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों कढ़ाई गर्म हो चुकी है, इसमें हमने दो तीन टेबल स्पून तेल लिया है। तेल भी गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा और एक बड़ा चम्मच राई, सरसों दाने, और ये डाल रहे हैं खड़ा धनिया, ये भी एक टेबल स्पून है। ये सौंफ है एक टेबल स्पून। इन मसालों को थोड़ा सा तड़कने देते हैं। तो अब इसमें डाल दीजिए दो बड़े चम्मच यानी दो टेबल स्पून है बारीक कटे हुए लहसुन, और एक टेबल स्पून डाल सकते हैं हरी मिर्च, या अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। इसमें थोड़ी सी दो तीन सूखी लाल मिर्चें भी तोड़ के डाल देंगे। तो ये सभी मसाले पक चुके हैं, भुन चुके हैं। इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और इसको फटाफट मिक्स कर देंगे। तेल गरम है, ये जल्दी कुक हो जाएगा। और इसी में तुरंत ही हम डाल देंगे उबले हुए आलू, जिसको कि हमने हाथों से मैश कर लिए हैं। हमने यहाँ पर तकरीबन आधा किलो आलू लिया है और इसको अच्छे से मिला देंगे। जो बड़े टुकड़े हैं आलू के, उसको आपको इस तरीके से मैश करते रहना है ताकि बहुत बड़े टुकड़े ना रह जाएं। इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, ये डाल देंगे हाफ टेबल स्पून आमचूर पाउडर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसमें हमें खटास कम लग रही थी तो हम थोड़ा सा आमचूर पाउडर इसमें और ऐड करेंगे और इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला पाउडर भी थोड़ा डाल सकते हैं इस समय। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
बस ये जो मिक्सचर है ये रेडी हो गया है। इसे हम एक प्लेट पे निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसके बॉल्स बनाएंगे, वड़ा के लिए पेड़े बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए प्लेट में निकाल लिया है, इसे ठंडा होने देते हैं। तो मिक्सचर ठंडा हो चुका है, अब हम इसके बॉल्स बना लेते हैं। बॉल्स मीडियम साइज़ रहेंगे vada pav के हिसाब से। तो इस तरीके से बॉल्स बना के साइड में रख देंगे। उसके बाद हमने यहाँ पर बैटर बनाया है। बैटर में बेसन है, हल्दी, अजवाइन और नमक। तो एक बेसिक बैटर है, बैटर थोड़ा गाढ़ा ही रहेगा। हमने यहाँ पहले ही यूज़ कर लिया था थोड़ा सा बैटर, तो यहाँ पे थोड़ा बैटर कम बचा हुआ है, वीडियो में आ नहीं पाया था तो मैं आपको लास्ट में दिखा रहा हूँ। तो ये बैटर जो मैं लगा के इस तरीके से इसको हम फ्राई कर लेंगे। इसमें तो चाहें तो आप बैटर में थोड़ा सा एक चुटकी सोडा भी डाल सकते हैं, थोड़ा फूलता भी है। सोडा अगर सोडा पसंद नहीं है, अवॉइड करना चाहते हैं तो सोडा ना डालें। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर हल्का सुनहरा ये वड़ा फ्राई कर लेना है। चलिए अब हम इसको असेंबल करना दिखाते हैं। तो यहाँ पे पाव है, ताज़ा फ्रेश पाव है। तो इसको अब हम बीच से कट कर लेंगे। पूरा कट नहीं करेंगे, लास्ट में जॉइंट रहने देंगे। और इस पे जो हमने gunpowder बनाया है, इस वीडियो के पहले हमने gunpowder बनाया है, उसमें बताया है, हम आई बटन में डाल देंगे इसको, और या फिर एंड स्क्रीन में वीडियो के लास्ट में स्क्रीन पर उसका डिस्क्रिप्शन आएगा, आप वहां से भी देख सकते हैं और आई बटन से भी देख सकते हैं। तो ये gunpowder डालेंगे, ये काफ़ी तीखा होता है तो थोड़ा सा डालेंगे, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। इसको डालने से इस vada pav का जो टेस्ट है वो काफ़ी बढ़ जाएगा। एक वड़ा रखेंगे और इसको क्लोज़ कर देंगे। आप इस पर हरी चटनी वगैरह भी लगा सकते हैं, बट ये ऐसे ही सिंपल खाया जाए तो बहुत ही बढ़िया स्वाद लगता है। इसके साथ आप हरी चटनी साइड में सर्व भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से प्रेजेंट करेंगे हरी चटनी के साथ, थोड़ा सा gunpowder ऊपर से डालेंगे। तो इस तरीके से ज़रूर आप ट्राई कीजिए, आपको डेफिनेटली पसंद आएगा। और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं एक और वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। इसके साथ मिर्ची ज़रूर सर्व करें, फ्राइड मिर्ची है ये।